So hey guys welcome back to another video. तो गाइस tecno ने अपना फ्लिप फ़ोन लॉन्च कर दिया है जो कि है tecno phantom v flip, जो कि tecno की तरफ से पहला फ्लिप फ़ोन है। अब tecno ने इससे पहले फोल्डिंग फ़ोन लॉन्च किया था, अब यहाँ पर tecno ने फ्लिप फ़ोन लॉन्च कर दिया है। सबसे पहले जो स्मार्टफोन की प्राइस रखी है tecno ने वो काफ़ी ज़्यादा कम है। तो आज की इस वीडियो के अंदर स्मार्टफोन के बारे में सब कुछ जानेंगे, इसकी अनबॉक्सिंग, इसकी सारी स्पेक्स और इसकी प्राइस भी आपको बताऊँगा। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस की बात की जाए तो बॉक्स के अंदर आपको आपका स्मार्टफोन, एक 45 वाट की चार्जिंग ब्रेक और type A to type C cable आपको देखने को मिल जाती है। स्मार्टफोन के डिज़ाइन की बात की जाए तो नो डाउट स्मार्टफोन का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। बैक साइड के ऊपर आपको राउंड शेप के अंदर आपकी जो है बैक साइड वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है और ये पहला फोल्डिंग फ़ोन है जिसके अंदर यहाँ पर आपको राउंड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। और ओवरऑल स्मार्टफोन का जो बिल्ड क्वालिटी है वो यहाँ पर आपको मेटल की मिल जाती है और यहाँ पर आपको इसका एक इको लेदर बैग भी मिलता है, बैग वाला भी वेरिएंट मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको अगर लेदर बैग लेना है तो यहाँ पर आप वो भी ले सकते हैं। स्टील की यहाँ पर आपको हिंज देखने को मिल जाती है। स्मार्टफोन की थिकनेस की बात की जाए तो जब ये अनफोल्ड होता है तो यहाँ पर आपको सेवन एन की थिकनेस मिलती है, जबकि यहाँ पर जब ये फोल्ड पोजीशन के अंदर होता है, जब यहाँ पर इसको आप फोल्ड कर देते हैं तो ये आपको अराउंड फिफ्टीन एम एम की जो है थिकनेस प्रोवाइड करता है। तो स्मार्टफोन ना ही ज़्यादा बड़ा है, काफ़ी अच्छे और काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ के अंदर जो है आपको ये स्मार्टफोन मिल जाता है। हिंज मैकेनिज्म भी यहाँ पर आपको डिसेंट मिल जाता है, काफ़ी अच्छे हिंज मैकेनिज्म है। आप इसको जो है डिफरेंट ओरिएंटेशन के ऊपर जो है आप इसको रख सकते हैं और आप इसके ऊपर जो है काफ़ी तरीके से इसके ऊपर काम कर सकते हैं और यहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग हिंज का यूज़ किया गया है। स्मार्टफोन की डिस्प्ले की बात की जाए तो यहाँ पर जो इनर डिस्प्ले है वो आपको यहाँ पर L T P O display मिलता है जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का है, सिक्स पॉइंट नाइन इंचेस का है। यहाँ पर आपको टेन एटी पी की रेजोल्यूशन है, थाउजेंड हर्ट्ज़ की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है और यहाँ पर फोर थर्टीन का पी पी आई जो है वो आपको मिल जाता है। तो डिस्प्ले यहाँ पर टॉप नॉच लगाई गई है और इनर डिस्प्ले जो है उसके अंदर आपको पंच होल मिल जाता है। तो यहाँ पर जो बेजल्स वगैरह हैं वो भी आपको काफ़ी कम मिल जाते हैं। ये प्लास्टिक डिस्प्लेज होती हैं तो यहाँ पर जो नॉर्मल डिस्प्ले होती है उसे उसे यहाँ पर थोड़ा सा अलग यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस मिल जाता है। स्मार्टफोन की जो जो ग्रीस है वो यहाँ पर आपको काफ़ी कम मिल जाती है। यहाँ पर आपको कुछ एंगल्स के ऊपर जो है वो आपको ये ग्रीस दिखाई देती है, वैसे यहाँ पर आपको नॉर्मल ये ग्रीस जो है वो दिखाई नहीं देती। कवर डिस्प्ले की बात की जाए तो 1.3 इंचेस का यहाँ पर आपको एक एमोलेड पैनल देखने को मिलता है। Four sixty six into four sixty six की यहाँ पर आपको जो है रेजोल्यूशन मिल जाती है। 352 की यहाँ पर आपको पीपीआई मिल जाती है और 800 निट्स की यहाँ पर आपको ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ये आप छोटे मोटे यहाँ काम जो वहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपने बैक कैमरे से सेल्फी वगैरह लेनी है या नोटिफिकेशन वगैरह चेक करनी है तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। आप यहाँ पर पूरा जो है स्मार्टफोन यहाँ से कंट्रोल नहीं कर सकते। तो यहाँ पर काफ़ी छोटी डिस्प्ले tecno ने प्रोवाइड की है। इस स्मार्टफोन की यहाँ पर डिस्प्ले ओवरऑल जो पार्ट है वो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है tecno की तरफ से। आप इसके ऊपर मल्टीमीडिया वगैरह एक्सपीरियंस करें। यहाँ पर ओवरऑल जो जितनी भी चीज़ें होती हैं वो सारी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फोर के का प्ले बैक आपको प्रोवाइड कर देता है यूट्यूब के ऊपर और नेटफ्लिक्स वगैरह के अंदर जो है आपको वाइड वन एल वन के साथ एच डी आर का ऑप्शन जो है वो मिल जाता है। परफॉर्मेंस पार्ट की बात की जाए तो एंड्रॉइड थर्टीन के साथ H I O S thirteen point five मिल जाता है। मीडिया टेक डायमेंसिटी एटी फिफ्टी का यहाँ पर आपको चिपसेट मिल जाता है। एट जी बी की रैम और to fifty six G B की स्टोरेज के साथ ये लॉन्च हुआ है और उसका जो यहाँ पर स्टोरेज यू एफ थ्री पॉइंट वन का यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी फास्ट स्टोरेज है।
तो परफॉर्मेंस पार्ट भी यहाँ पर टॉप नॉच लगाया गया है। परफॉर्मेंस के अंदर जो प्रोसेसर है वो थोड़ा सा यहाँ पर लगा कि जो नॉर्मल फ़ोन्स होते हैं उनके अंदर यहाँ पर आपको ऐसे हायर जो है स्पेक्स वाले प्रोसेसर मिल जाते हैं, लेकिन मीडियाटेक डायमेंसिटी 8050 भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देता है। आपके डेली टास्क काफ़ी तरीके से हैंडल कर लेगा, नॉर्मल टास्क के अंदर आपको कोई भी प्रॉब्लम प्रोवाइड नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप इसके ऊपर गेमिंग करते हैं तो ये गेमिंग के लिए जनरली ये स्मार्टफोन लॉन्च जो है टारगेट नहीं करते, तो यहाँ पर आपको गेमिंग इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन आप पबजी वगैरह के ऊपर सिक्सटी एफ पी एस के ऊपर इसके ऊपर गेमिंग कर सकते हैं। लेकिन ये कोई गेमिंग फ़ोन नहीं है, तो अगर गेमिंग करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसके ख़रीदें, क्योंकि गेमिंग के लिए आपके पास और काफ़ी अच्छे ऑप्शन जो है वो मिल जाते हैं। तो परफॉर्मेंस पार्ट यहाँ पर आपको डिसेंट मिल जाता है। सॉफ्टवेयर पार्ट जो है वो hios दिया गया है, जो कि tecno का अपना यू आई है, तो उस हिसाब से यहाँ पर थोड़े बहुत फीचर्स जो हैं आपको मिल जाते हैं। फीचर्स वाइज तो ये यू आई काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन यहाँ पर आपको बग्स वगैरह भी मिल जाते हैं। ब्लॉटवेयर यहाँ पर आपको मिल जाता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है, काफ़ी कम ब्लॉटवेयर जो है वो आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस और ओएस का पार्ट है वो यहाँ पर आपको डिसेंट मिल जाता है। कैमरा सेटअप की बात की जाए तो बैक साइड के ऊपर आपको डुअल कैमरा मिल जाता है। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, थर्टीन मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और थर्टी टू मेगापिक्सल की सेल्फी है। बैक साइड के ऊपर आपको फोर के थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन मिल जाता है, जबकि फ्रंट के ऊपर आपको fourteen forty P thirty F P S का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर जो कैमरास की क्वालिटी है, अब ये फोल्डिंग फ़ोन है तो यहाँ पर आप इसको नॉर्मल किसी कैमरा फ़ोन से कंपेयर करेंगे तो इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती, लेकिन एक फोल्डिंग फ़ोन और फोल्डिंग फ़ोन और इस प्राइस के फोल्डिंग फ़ोन के हिसाब से यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी प्रोवाइड की जाती है। लेकिन अगर आपने कैमरास के लिए कोई घर कोई स्मार्टफोन लेना है तो आपको और अच्छे ऑप्शन जो हैं वो मिल जाएंगे। तो लेकिन डिसेंट कैमरास जो हैं वो आपको प्रोवाइड किए गए हैं। स्टीरियो स्पीकर का सेटअप आपको मिल जाता है। स्मार्टफोन के अंदर आपको कोई भी एस डी कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलती और इसके साथ यहाँ पर आपको थ्री पॉइंट फाइव एम जैक भी स्मार्टफोन प्रोवाइड नहीं करता। और इसके साथ यहाँ पर ये फोल्डिंग फ़ोन है तो यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता। साथ में यहाँ पर जो है आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। बैटरी डिपार्टमेंट की बात की जाए तो यहाँ पर आपको फोर थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिल जाती है फोर्टी फाइव वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि आपके स्मार्टफोन को अराउंड फिफ्टी परसेंट चार्ज फिफ्टीन मिनट के अंदर कर देगी। बैटरी यहाँ पर थोड़ी सी बड़ी हो सकती थी, फोर्टी फाइव हंड्रेड कर देते तो और बेटर हो सकता था, लेकिन यहाँ पर फोल्डिंग फ़ोन है तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लिमिटेशन लग जाती हैं, तो उस हिसाब से जो बैटरी है वो यहाँ पर आपको डिसेंट मिल जाती है। आपको अराउंड जो है दिन के अंदर एक बार तो चार्ज आपको करना पड़ेगा। फ़ोन की जो पाकिस्तानी मार्केट के अंदर प्राइस रखी गई है, ये स्मार्टफोन आपको अराउंड दो लाख के अंदर जो है वो पाकिस्तानी मार्केट के अंदर न्यू मिल जाएगा, जबकि इंडियन मार्केट के अंदर ये आपको फिफ्टी थाउजेंड के अंदर मिल जाएगा। तो अगर आप एक फोल्डिंग फ़ोन लेना चाहते हैं सस्ते वाला तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन अगर ये आप जो है किसी और काम के लिए लेना चाहते हैं, लाइक अगर आपने गेमिंग करनी है या कैमराज वगैरह को यूज़ करना है, तो आपके लिए नॉर्मल फ़ोन जो है वो बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। लेकिन अगर आप फोल्डिंग फ़ोन का एक्सपीरियंस करना चाहते हैं और कम कीमत के अंदर करना चाहते हैं तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। बाकी आज की वीडियो के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़, Thanks for Watching.